प्रशाद हमारा ठेकवा का बनता है उसके लिए जो भी ट्राइफ रूट्स कट होता है जो भी प्रिप्रेशन होती है चट पूजा की वो हम लोग यहां बैटके कर रहे है मेरी ननत बैटी हुई है मेरी सासूमा है और मेरी सासूमा छोटी चाची है इसके बाद में फ्रेंट्स हम यह सब काम निप्टा के चले गए थे गंगाजी गंगाजी हमारे घर से बहुत पास में है तो फ्रेंट्स यह कोई प्रॉपर घाट नहीं है वो गाओं के किनारे जो गंगाजी होती है उस तरीके से है यहाँ पर हमने चट मैया की वेदी बनाई थी वहाँ पर हमने साड़ी चड़ाई थी उसके बाद में सूर भगवान को अर्ग दिया शाम का और उसके बाद हम घर आगे खरना की तयारी के लिए और फ्रेंट्स यहाँ देखिए यहाँ पर मेरी जो छोटी चाची सास है वो क्या कर रही है वो गुड़ की खीर बना रही है जो कि खरना के दिन बनाई जाती है और फ्रेंट्स यह जो खीर है इसको हमारे मेरे ससुराल साइड में तो बखीर कहते है पर मेरे माय के साइड में इसको रसियाओ कहते हैं ये गुड़ और नय चावल की बनी होती है और फ्रेंड इस गुड़ की खीर के साथ में बनता है रोटी बनाई जाती है और इसके साथ में केला प्रशाद में चड़ाया जाता है इसके बाद में छटके जितने लोगें इस प्रशाद को गरहन करते हैं और बाकी सारे फैमिली मेंबर्स भी अब यहां फ्रेंड मेरे एक एक करके मेरे सारे फैमिली मेंबर यहां आएंगे दर्शन करेंगे और उसके बाद में प्रशाद गरहन करेंगे तो फ्रेंड ये जो खरना की पूजा हो रही है न ये हमारे पुराने घर में हो रही है ने घर में नहीं हो रही है हमारे पुराने घर में छट पूजा की पूजा होती है और मतलब ये होता है न कि पुराने घर में दादा बाबा लोगों के जमाने से चीज़े होती आई है एक बाद ले आओ फिर नहीं तो फ्रिंट यहां पे देखिए यहां पर सब लोग आ चुके हैं प्रशाइद के लिए और यहां पे सिफ हमारी फैमली नहीं जो हमारे पटिदार में जो हमारे रिलेटिव से भई या भापी लोग हैं बड़ी मम्मी वगयरा का घर है सब लोग आते हैं यहां पर खर्णा में दर्शन करने के लिए खर्णा पूजन होने के बाद फ्रेंड्स मैं चली गई थी अपने रूम में कल बहुत भागम भाग हो जाएगी तो मैं अपने सारे साड़ी कपड़े से बरेंच कर रही थी तो मैंने सोचा एक छोटा सा जलक अपने कल के मैं आप लोग को दिखा दूँ हाँ पर देखे फ्रेंड्स यह मेरी जिठानी की बेटी है यह आई है मुझे महंदी लगाने के लिए काफी रात हो गई थी तो इसने मुझे रात तक मेरा वेट किया कि चाची जब खाली होंगी तब महंदी लगवाएंगी दो बच्चे है तो खाली होने में टाइम लगता है फ्रेंड्स और यह बहुत अच्छी महंदी लगाती है तो फ्रेंड्स अभी बच रहे हैं रात के तीन और तीन बचे रात को उटके नहा करके मैं बिल्कुल रेडी हो चुकी हूँ और मैं जा रही हूँ अपने पुराने घर क्योंकि फ्रेंड्स ठेकवा का जो प्रशाद है हमारे हैं बहुत सारा बनता है और तीन बचे चार बचे से शुरू होते होते दुपहर के दो तक बच जाते हैं तो इसलिए हम एकदम बोर में उट जाते हैं यह कई बोर से पहले ही उट जाते हैं और सारी त्यारी करके पुराने घर में आ जाते हैं ठेकवा बनवाने यह फ्रेंड यह जो गरीन वाला आप घर देख रहे हैं यह हमारा नया घर है और जहां पर मैं हूं यह पुराना घर है इस जो आगे का पोर्शन आप देख रहे यह मिट्टी का बना हुआ है ये देखे, ये बहुत ही हम लोग के बाबा लोगों के जमाने का बना हुआ है पहले मैं शादी करके आई थी, तो मुझे भी इस घर में तोड़ा सा अजीब लग रहा था लेकिन हम लोग के लिए तो नया घर बना हुआ था इस वाले घर में तो मेरी सास जो है सास लोग है वो शादी करके आई थी और फ्रेंड जो बहुएं आने वाली थी उन लोगों के लिए नया घर बना दिया गया है वैसे सब दोनों तरफ अच्छे से मिलके रहते हैं इसे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि हम इस घर नहीं आ सकते या इस घर में नहीं रह सकते ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है और यहां देखिए मेरी तीनों सास लोग मिलकर के मतलब वो मुझसे भी पहले उड़ गई है वो लोग और यहां पर उन लोगों ने लगबख प्रिप्रेशन स्टार्ट कर दी है और यहां पर ठेकवा तलना भी शुरू हो चुका है यह देखिए प्रॉब्लम नहीं है बंगाली तो बिदारा से नहीं है प्रॉब्लम नहीं है प्रॉब्लम नहीं है जब हमार काफी रहते लिया तो उप्रॉब्लम नहीं है और फ्रेंड्स यहां देखिए मिरी सासू मा लोगों की नोगजोग भी जलती रहती है मस्ती मजाग भी चलता रहता है ऐसे मिलजुल के सारा काम होता रहता है और फ्रेंड्स अभी देखिए अभी तो मैं आई हूँ और अभी और लोग भी दीरे दीरे करके आएंगे सब लोग नहा नहा के रड़ी होके ठेकवा बनवाने के लिए और यह देखिए फ्रेंड्स यहां पर जो ठेकवा बनाया जा रहा है ना यह गुड़का बनाया जा रहा है इस समय गुड़का भी ठेकवा बनता है और चीनी का भी बनता है लेकिन गुड़का जो सूप में में सूप में ठेकवा चड़ाया जाता है वो गुड़का चड़ाया जाता है और यहाँ पर देखिए यहाँ मेरी जो चाची सास है वो चावल के लड़ू बना रही है क्योंकि चावल के लड़ू भी चटपूजा में चड़ाना जरूरी होता है तो फ्रेंड्स यहाँ पर उन्होंने चावल का आटा लिया है उसमें ड्राइफ रूट्स डाले हैं और यहाँ देखिए बहुत सारा गुड़ ले लिया गया है क्योंकि हर चीज में गुड़ पढ़ना है उसको पानी डाल डालके गुन-गुना पानी गरम पानी डाल डालके उसको गलाया जा रहा है और उसके बाद में वही ठेकवा में पड़ेगा और वही वो उसमें चावल के आठे में मिक्स कर रही है और उससे वो लड़ो को बाइंड करेंगी और यहां देखे फ्रेंड मीरी ननद भी आ चुकी है और वो यहां पर वो भी यहां पर ठेकवा बनवा रही है और यह देखuy OP चावल के लड़ू चाची duas aynı कर रही है और यहाँ पर जो मेरी हर्फ थाकवा तल रही है इसी तरीके से सब लुक मिल करके काम कर रहे हैं और यह देखू, यहाँ पर 8 बच चुके हैं सुब और अभी तक थेख रहा भी रहा है तो फ्रेंड्स अभी पुराने घर से मैं नए घर में आ गई हूँ यहाँ पर मैं अपना कोसी भरने वाली हूँ आज तो कोसी और जो बाकी बड़े दियें जिसको परही कहते हैं उसको मैं पानी से दोने के लिए आई थी कि उसको दो करके सुखा दूँगी तो मैं इसलिए इस घर आ गई थी और अब मैं वापस से उस घर जाओंगी फिर से ठेकवा बनवाने के लिए काची तो फिर्ट यह यहां पर लास्ट जो पराथ है वो साना जा रहा है इसको सानने के लिए मेरी छोटी ननदा आई हुई है और यह देखिये यहां पर आनटा लिया हुआ है और इसमें डाला जारह है पिसावा चीनी उसके बाद इसमें नालिल का बुरादा किसमें समकाना डाला जाए गा सब कट करके डाला गया है इसके बाद में गी डाला जाएगा और इसको अच्छे से मिक्स किया जाएगा फिर पानी डाल करके इसको सान दिया जाएगा इसके बाद में हम लोग इसको बाइंड करके इसको ठेकवा जो आता है गरने वाला उससे ठेकवा का जो साचा है उसमें हम इसका ठेकवा बनाएंगे फ्रेंड यहां पर सब लोग तो तीन बज़े से लगे हुए थे तो इस समय यह जो लास्ट पर आता है इसको बनाने की ड्यूटी मेरी ननत की लगी हुई है तो यहां पर वही बना रही है कोई ना जारा मिठा खाले रहा है जाजी कुछ खाये ना कबने अंग्रेड रादू रुखेगी मेरे सब्सक्राइब महाले रहेंगा आपल लेके आएंगे सुनी उससे कहिएगा कि छट जाड़ देगे न हम छट पर करेंगे फ्रिंड यहां पर भी ठेक हुआ वाला सारा काम जो था वो सबका खतम हो चुका था तो यहां पर मैंने आएपन ले रखा है और आएपन लेने के बाद में मैं सारी जितनी भी चीज़ें सब पर आएपन छुआ रही हूं उसके बाद मैं इसके उपर सिंदूर लगाऊंगी अभी आपने वीडियो में देखा है थोड़ी दिर पहले मेरी जो ननत है वो भी सारी चीजों में मिलकर के दोनों मिलकर के आएपन लगा रही है फ्रूट धो रही है वो लोग फ्रूट धोएंगी और सारी चीजों में आएपन लगाएंगी और सिंदूर लगाएंगी और पर मैं नए घर आ गई हूँ यहाँ पर मैं अलग अपनी पिप्रेशन कर रही हूँ तो दोनों घर में चटकी पिप्रेशन चल रही है फ्रेंट बाकी सारी पिप्रेशन तो पुराने घर में हो रही है लेकिन मैं इस नए घर के आंगन में ही अपनी कोसी भरूंगी इसलिए मै कोसी की पिप्रेशन इस घर में कर रही हूँ और यह करने के बाद मैं पुराने घर चली जाओंगी वहाँ पर मैं सूप लगाने के तयारी करवाऊंगी चाची के साथ तो यहाँ पर देखे फ्रेंड्स यहाँ पर सूप लगने की तयारी हो गई है यहाँ पर जितने भी सूप चड़ाया जा रहे हैं, उनको सजाया जा रहा है. उत्थार, अहां थी. कोके जाफिए चारा, जाफिशी तरेको हैं, जाम नाहिए. चारा, भाए ऩर वहां श्याफ़ा कीजिक नौन रहा है, जाले truth श्याफशी सुद्देध क्षालर मौश этот उत्सिंट तो फ्रेंड्स यहां पे देखिए हम लोग गंगा जी पर आ चुके हैं घर से तो फ्रेंड्स घर से गंगा जी तक आने की वीडियो नहीं बन पाई है क्योंकि मेरे हस्बन को यह अपने सर के उपर दौरा रख करके लेकर के आना था तो वो दौरा लेकर के आ रहे थे दोरा जो होता है फ्रेंड्स उसके वो भी उसमें भी फ्रूट्स वगरा सजा करके सब सजा के लाया जाता है और उसी के उपर सूप रख करके बांध करके लाया जाता है तो वो घर के जो जेंट्स होते हैं वो लोग लेकर के आते हैं दोरा हमेशा सर पे रखके लाए जाता है तो फ्रेंड यहां पर मैं गंगा जी आ गई हूँ जो मैंने कल यहां पर वेदी बनाई थी उसी के उपर आइपन लगा करके सिंदूर लगा करके और उसके उपर मैं कलश इस्थापित कर रही हूँ यहाँ पर आम का पलो डाल करके यहाँ पर हम कलश के इस्थापना करेंगे और फ्रेंड यह जो हम दिया यहाँ पर जलाएंगे ये दिया हम पूरी राज जलाएंगे कल सुबा तक जब तक हमारा ब्रत नहीं खुल जाता तब तक हम इस कलश में जो दिया जल रहा है वो पूरी राज जलेगा और कल सुबा तक मतलब जब तक पूजा खतम नहीं हो जाएगी तब तक जलेगा लिज भीज में बति लगाऊंगी तो अच्छे से लिजटा रित आपने अधुल गुट से ठीक में राखें मलवा इजी पाकरें आउर उपर रखा बना थी नहीं आदे रखा मिलज्ड रहा है बनादे नहीं आपी ज़िदु और सश्टीन के पगड़े ना की आपड़ा ज़िदु डाटव आपड़ वाटव आनो चलत बोते हैं से का फार शीसर करो हो ईयुख इयुफयांग हुआ जी नखे नखे पते हमाई कार्वाग मेरा फिसर शहाना करना हाप जी नखें लगड़त, जีक्सन परपाशिए पावड़ पते हैं टक्रक्त पते हमाना कार्वा हमाना भी जाओ नखें कात ऒालग के लगा जिसे कुछ जाओ नहीं प्रपड़ हमाई तो फ्रेंड शाम का अरखा दे करके हम घर पर आ चुके हैं और उसके बाद में हमने वाँ पे साड़ी बदली थी तो फ्रेंड जो साड़ी है मैंने प्रॉपर पहनी नहीं है बस किसी तरीके से मैनेज करके पहन लिए कि मैं घर पर आ जाओं मैं उपर कर हुँ जल्गे फत्म हो जारी है फिर अच्रान आइ मैं इस पत्ति को सही किच आप कर सहां जो हो जो हो जो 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 हो जो है कि डोगराइब कर दो देदक अपनेता तर दो जो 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 मेरे जा भाज़ा है अब मार तेजे बात मार की आपके आपस यूज पापी सोलजने में, सरवाख इस तो फ्रेंड यहां पर मैं और मेरी चाची सास हैं हम दोनोंने कोसी भरी है मैंने मट्के वाली कोसी भरी है मेरी चाची सास ने हाथी वाली कोसी भरी है friend और यहाँ पे मेरी दोनों जो देवरानिया है वो दोनों बैट करके मेरे साथ मिलके गाना गार है और हमें चटके गाने का मतलब ऐसे तो टेप में मुजिक वगरा सुनो तो सही है ऐसे मुबाइल से देख देख के गाना गार है है इसके बाद मैंने मेरे हजबन ने मेरे बेटे ने हम सबने मिलकर कि यहां पर हवन किया और कोसी पूजन किया अभी फ्रेंड जो कोसी में जो दिया जल रहा है ना इसको हम पूरी रात देखेंगे एक भी दिया हम बुझने नहीं देंगे और अगले दिन सुबह में फ्रेंड ऐसे ही जलती होई कोसी हम घार तक लेके जाते हैं अच्छा आप चलो अपना लो जा कर दो तुम ताओ उसको की ज吧 कि अ कर तकलो करीशा प्रेंड है ना दो सीवी appeal ना ऑःए जाऑ आए जब प्रोफ ह तरो अधार सब्सक्वरão में बुझने कि हो टूझने करने नढ़े कहां पिछ्नी बार में ना याई य।करस्ट्टा यहां पे देखे फ्रेंड्स हम लोग अभी बैठे हुए हैं अभी हमें अपना जो भी कलसा की पूजा करनी थी हमने वो सारी पूजा यहां पे कर ली है और उसके बाद में अभी हम लोग गंगा जी में जाके खड़े भी होंगे बट उससे पहले हम क्या करेंगे हम एक दिया लेंगे और वो गंगा जी को भी एक दिया समर्पित करेंगे एक दिया जलाएंगे तो इस समय मैं वही करने जा रही हूँ मैंने दिया ले लिया अभी मैं उसको गंगा जी को मैं समर्पित करूँगी मतलब उनके लिए जलाऊंगी मैं दिया उनकी पूजा करूँगी तो फ अब यहांपर हमें गंगा जी में खड़े होने का टाइम हो गया था तो फिर मेरे हाथ में गंगाजी में खड़े होने से पहले हाथ में अगर बती लेके खड़े होते हैं फूल लेके खड़े होते हैं तो उसके लिए हाथ में आइपन लगाते हैं आइपन जो होता है ना फ्रेंड वो चावल को भिगो करके उसमें हल्दी मिलाके पीस के बनाया उसके बाद पानी में ख़ड़ा हूए जाता है धना पकल गिमाज़ जाना अब ले ले जाल घ्सकेता जनकी किर देगा है कि थेगा जनकी कर दो दो आज़ कर दो प्लादक प्लादक जा जाजयों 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 टा संगे, कृद जा जा झाल जाज़ को आ जाज़ है तो यहां पे फ्रेंड थोड़ा सा मेरा ध्यान ऊपर भी जा रहा था बच्चों की तरफ में क्योंकि सब लोग पटा के जला रहे थे तो मुझे डर लग रहा था कि कहीं बच्चे अपना हाथ वाद ना जला ले और फ्रेंड यहां पे देखे मेरे जो देवर और ननद हैं वो और मेरी देवरानी लोग मिलकर के जितने भी सूप थे सबको अच्छे सा सजा दिये थे और उसमें दिया वगरा जला दिये थे क्योंकि जब सूर भवान को अर्ग देना होगा तो हमें एक-एक सूप वो लोग पकड़ाते जाएंगे और हम अर्ग की दिल देते जाएंगे है प्रफ बीजिज़ बींड़ रह बीज़ रहा बिल में अजिया हॉष अजय को लुद तर साओा झाल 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 कष़चा रिकेर को का है जरी मादेफे पांठाउक बचा करां थे merchant ह। तो यहां पर फ्रेंड मैंने अरखा दे दिया था मेरे तीन सूप थे तो मैंने तीनों सूप का अरखा दे दिया था बाकी पंडी जी पहले अरखा दिलाए थे उसके बाद घर के जितने लड़के लोग थे उन लोगों ने अरखा दिया था उन लोगों की रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई है क्योंकि रिकॉर्डिंग करने वाले वही थे और वही लोग अरखा दे रहे थे और अभी जो मेरी पाड़ी बदली है और फ्रेंड अभी क्या है ना गाउं की जितनी भी लेडीज हैं जिन्नों ने यहां पर छट पूजा किया है सब एक साथ हवन करेंगी और वो हवन यहां पर पंडीजी करवाएंगे उनको तो जितनी भी लेडीज गाउं के हैं सब एक साथ यहां पर हवन क करिंगे कुझा कर दो कर दो कुझा कर दो क्या कर दो क्या क्या तो यहां पर फ्रेंड्स पूजा संपन होने के बाद में पूजा ब्रत खोलने से पहले हम लोग सब के पास जाकर के सिंदूर लेते हैं और प्रशाद लेते हैं और जितने बड़े हैं उनके पैर चूते हैं यहां पर मैं वही कर रही हूँ इसके बाद में हम लोग यहां पर व्रत खोलेंगे तो फ्रेंड्स यहां पर देखिए हम लोग अपना व्रत खोल रहे हैं गाओं में एक हैं वो सब के लिए जितने भी व्रत की औरती थी उनके लिए गुड़ अद्रक और घी पका के लेके योगी वो हम लोगों के लिए चाय बना के लेके आई थी हम लोगों ने घाट पर चाय पिया उसके बाद में मेरा जो सबसे छोटा देवर है वो सब पूरे घाट पर सबके लिए राजभोग मिठाई जो होती है वो लेकर कि आया था कि सब लोग खा करके व्रत खोलेंगे तो इसी तरीके से कोई ना कोई कुछ ना कुछ व्रत की जो लेडिज है उन लोगों के लिए करके लेके आया हुआ था और अब सब लोग घर के लिए निकल रहे हैं को हम दो करनार करो तो अब आइव कोई तो पाद करो आगे है तो आगे मटार कोई कोस्ता है यह अ कि अब परेट का पैस क्यों ने रहे हो पाई और यहां पे फ्रेंड्स घाट से आने के बाद मेरी सासू मा को देखिए वो चूले पे हम सब लोगों के लिए पकोड़ी बना रही हैं और वहीं देखिए मैं आराम से बैठके खा रही हूं और अंदर किचन में मेरी देवरानी लोग हैं वो दूनों लोग सबके लिए खाना बना रही हैं अरे अब आपने माई से बोल दूबदराती के पूजा अरे तोरे घर कथवा पे आई के सवेर नहीं आई के नहीं बता अरे भाई देखा जे हमके ने उता देहें समुकर बात कर रहा थे ठीक तू का खत जो ने उता बात अरे पाई ने पर देता देली ने पाई थे अरे ने पर देता देखा जो आई यह वाग लोग सब्सक्राइब कर आपके लिए लोग देखा जाए अपने चाफवा जला आप अब कर दो दे भी कि लेगा को कि लास नाई कि अट्वा जय कहा कि लास नाया दुड़ा कीवा है और फ्रेंट्स अगले दिन सुबह ही च्छट के अगले दिन सुबह सुबह हम निकल चुके थे बैंककोक के लिए क्योंकि मेरे बेटे के स्कूल का काफी लॉस हो रहा था तो हम ज्यादा दिन के लिए स्टे नहीं कर सकते थे तो यह पहली बार था कि हम इतने कम टाइम के कि इसी समय हम लोग निकल चुके थे तो फाइनली प्रेंड्स ले देखे मैं यहां पर बैंककॉक गेरपोर्ट पर बैखी हूँ और हम बैंककॉक बहुत चुके हैं हमारा चोटा सा छटबूजा का ट्रिफ इनी पर परिश होता है अब मैं में विलीगे आपको कि नेक्स व्लोग में बाइए